नमस्कार दोस्तों, आज का मसला ये है कि हरियाणा में किसी पार्टी ने सबसे पहले उम्मीदवारों का जो ऐलान किया है वो है swaraj india. और swaraj india के राष्ट्रीय अध्यक्ष योगेंद्र यादव साहब हमारे साथ हैं। यादव साहब, सबसे पहले आपने ऐलान कर दिया दस उम्मीदवारों का और आपने कहा है कि ये आम लोग हैं जो समाज में रहकर संघर्ष कर रहे थे, कोई आंदोलन कर रहा था किसानों के लिए या कुछ और कर रहा था। क्या लगता है आपके सामने बड़े बड़े पार्टियों के बड़े बड़े नेता होंगे, धन बल वाले नेता होंगे, और आपको पता है आजकल तो करोड़ों वाली बात हो गई है, आम इंसान के लिए इलेक्शन लड़ना इतना आसान नहीं है, तो कैसे टिकेंगे आपके ये दस खिलाड़ी जो आपने घोषित किए हैं?
हमने एक महीना पहले घोषणा कर दी थी कि हम नब्बे की नब्बे सीटों पे चुनाव लड़ेंगे, एक तिहाई औरतों को, एक तिहाई युवा को लाएंगे।
जी। ठीक है।
दस सीटें हमने आज घोषित कर दी हैं, तीन औरतें हैं, दो युवा हैं।
हम्म। जी।
कोई हरियाणा के बड़े राजनीतिक खानदान परिवार से नहीं है, कोई अरबपति नहीं है जो हरियाणा में कुंडली मार के बैठे हुए हैं राजनीति पे, उनमें से कोई नहीं है।
बिल्कुल। हम्म।
कौन लोग हैं?
हम्म।
किसान संघर्ष के लोग हैं, दलित संघर्ष के लोग हैं, भ्रष्टाचार विरोधी आंदोलन के साथी हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
इन लोगों ने मिलकर अलग जगाई है।
हम्म।
क्या जनता इसको मानेगी?
हम्म।
जनता देखेगी।
हम्म।
ये बात सच है, चुनाव जीतने के लिए आज जो पैसा चाहिए वो हमारे पास ना है ना कल आएगा, क्योंकि दो नंबर का काम करना नहीं तो आएगा नहीं।
हम्म। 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 बिल्कुल।
लेकिन चुनाव लड़ने के लिए जो हिम्मत चाहिए, जो चरित्र चाहिए, वो आज है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज हमने जिन दस उम्मीदवारों को पेश किया है वो हरियाणा के भविष्य का चेहरा है।
हम्म। हम्म।
जनता सोचती है कि भाई मेरे जैसा आदमी क्यों नहीं बन सकता।
हम्म। हम्म।
आज हमारे ऐसे साथी हैं जिन्होंने आम जनता के बीच, आपने देखा दस के दस को आम जनता के बीच में उठे हैं, अपने बैकग्राउंड में बड़े साधारण हैं, अपने काम में असाधारण लोग हैं, वैसे लोगों को लाए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और आज नहीं तो कल जनता इस बात को देखेगी।
हम्म। हम्म।
और हम तो साफ कहते हैं, हमने तीन महीने का टिकट नहीं दिया है, साढ़े पांच साल का टिकट दिया है, संघर्ष करने के लिए टिकट दिया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जी जनता के बीच में खड़े होंगे, जनता देखेगी, और जनता जनार्दन जिस दिन फैसला कर लेती है उस दिन बड़ों बड़ों की बोलती बंद हो जाती है।
हम्म। हम्म। आपने कहा हिम्मत और चरित्र आपके कैंडिडेट के पास है, लेकिन आप राजनीति को बड़े लंबे सालों से बड़े नज़दीक से देखते आए हैं। आजकल हिम्मत और चरित्र नहीं चलता। आपको पता है आजकल पार्टियों को लोग वोट देते हैं, कैंडिडेट को तो देते ही नहीं है। आपने पीछे लोकसभा का चुनाव देखा कि कुछ कैंडिडेट्स ऐसे पहुंच गए हैं जो ऐसे ऐसे बयान देते हैं कि शर्मिंदा होना पड़ता है आम जनता को भी। तो आपके हिसाब से अब जो जनता है वो पार्टियों को वोट देंगी कि जो जीतने वाली पार्टी है। ऐसे में उम्मीदवारों को कोई देखता नहीं है, तो फिर कैसे हिम्मत और चरित्र के दम पर जीतेंगे ये खिलाड़ी?
हम भी पार्टी की तरह जा रहे हैं, swaraj india पार्टी है और कैंडिडेट के चरित्र से पार्टी का चरित्र दिखाई देता है।
हम्म। हम्म।
हम दिखाना चाहते हैं कि है कोई पार्टी हरियाणा में जो इस तरह की बात कह सके, है कोई पार्टी हरियाणा में जो इतने गरीब साधारण लोगों को, संघर्ष करने वालों को उम्मीदवार बना सके, है कोई पार्टी जो कि जनरल सीट पे रिजर्व कैटेगरी के लोगों को टिकट दे सके, है कोई पार्टी जो महिलाओं को आगे आने को तैयार हो, है कोई पार्टी जो डेरे बाबा को पैरोल देने का विरोध कर सके, है कोई पार्टी जो ठेकों और शराब के खिलाफ बोल सके।
हम्म। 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 हम्म।
हम वो पार्टी है।
हम्म।
जनता तक ये संदेश पहुंचाना है।
हम्म।
और हाँ, पार्टी के बतौर हम मांगते हैं, अपने चरित्र के नाते मांगते हैं।
हम्म।
आज भेड़ चाल होगी, आज पूरे हरियाणा में सब लोग लगे हुए हैं बीजेपी में, सब लाइन लगा के हैं कि भाई जिसको नंबर मिल जाए वो लगा हुआ है।
या हम्म। ठीक है।
लेकिन इसीलिए ज़रूरत होगी कुछ लोगों की जो इस भेड़ चाल से बाहर खड़े हों, जो बहाव के खिलाफ खड़े हों।
हम्म। हम्म।
आज मैं आपको झूठी बात कह दूं कि हमारी परसों सरकार बनने वाली है, ऐसा कुछ नहीं होने वाला।
हम्म। हम्म।
आज हरियाणा को एक प्रतिपक्ष की जरूरत है, सिर्फ विपक्ष नहीं जो विरोध करे, प्रतिपक्ष जो विकल्प दे।
हम्म। हम्म।
हम वो प्रतिपक्ष बनने के लिए खड़े हुए हैं और वो बन के दिखाएंगे।
प्रतिपक्ष में तो बहुत पुरानी पार्टी कांग्रेस है, इनेलो है, जेजेपी है, जिन्होंने पिछला चुनाव लड़ा। आपको क्या लगता है कि ज़्यादातर विपक्ष के बहुत सारे विधायक बीजेपी में शामिल हो गए, 75 प्लस का टारगेट उनका है और उसको अचीव करने में वो इंपोर्ट कर रहे हैं सभी नेताओं को, बड़े-बड़े नेताओं को। क्या लगता है ऐसे में जब एक तरफा माहौल सा लग रहा है हरियाणा में, ऐसे में आप प्रतिपक्ष बन पाएंगे कांग्रेस को आगे निकलकर, इनेलो से आगे निकलकर, जेजेपी से आगे निकलकर?
सर, आपने कहा कांग्रेस है, इनेलो है, जेजेपी है, कहाँ है?
हम्म, हम्म,
थी, ये सब थी, कहाँ है? आज तो हालत ये है कि अशोक तंवर जी खुश हैं इलेक्शन रिजल्ट पे क्योंकि बाप बेटा हार गए।
हम्म, हम्म,
हुड्डा जी खुश हैं कि तंवर के साथ साथ कैप्टन भी निपट लिया।
हम्म,
ऐनक फूट गई तो दुष्यंत खुश, चप्पल टूट गई तो चाचा खुश।
हम्म,
ये इनकी हालत है आज।
हम्म,
ऐसे में मजाक हो रहा है हरियाणा में तो राजनीति का।
हम्म,
जनता बीजेपी को कितना वोट देगी मैं नहीं जानता, लेकिन उसके बाहर भी जनता कुछ देखना चाहती है।
हम्म, हम्म,
जनता ये नहीं चाहती कि सिर्फ एक छत्र राज हो जाए, रोटी को पलटना होता है देश में लोकतंत्र में।
हम्म, हम्म,
जनता विपक्ष ढूंढ रही है, मिल नहीं रहा।
हम्म,
सारे लोग अपने अपने दड़बे में घुस के बैठे हुए हैं। कौन कांग्रेसी बाहर है? क्या कर रहा है कांग्रेस पार्टी?
हम्म,
पिछले एक महीने से हरियाणा में कांग्रेस पार्टी ने क्या किया है? कुछ नहीं किया।
हम्म,
जजपा और उसने क्या किया? कुछ नहीं किया। सिर्फ swaraj india है जो मुंह खोल के बोलती है।
हम्म,
और मैं समझता हूं कि हरियाणा की जनता जब सोचेगी कि भाई ठीक है, बीजेपी को इतनी सीटें देनी है, उसके बाद सोचेगी कि भाई कोई विपक्ष भी होगा, कोई बोलेगा इनके खिलाफ के ना बोलेगा, तब swaraj india की तरफ देखेगा।
हम्म, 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 हम्म,
हमारे आज इतना ही भूमिका है और ये भूमिका हम निभाएंगे।
हम्म। जो एमएलए की लाइन लगी हुई है बीजेपी में जाने के लिए, जो मौजूदा एमएलए हैं वो जा रहे हैं, उस पर क्या कहेंगे? ये जो दल बदल होता है ठीक इलेक्शन से पहले, मतलब पहले जिस पार्टी में उसकी आप तारीफ करो और दूसरी पार्टी की आप मतलब पूरी आलोचना करो, और जब आप दल बदल कर लेते हैं फिर काम उल्टा हो जाता है, ये क्या है?
ये तो नाटक बहुत पुराना है और पूरे देश को हरियाणा की ही then है।
हम्म।
ये जो पूरा आया राम गया राम शुरू हुआ था, हरियाणा से ही तो शुरू हुआ था, नाम ही हरियाणा से पड़ा इसका तो।
हम्म।
और इस वक्त जो हो रहा है, ये तो सारे लोग लाइन लगा के बीजेपी में घुसने के लिए खड़े हुए हैं।
हम्म।
अब बीजेपी के पास जगह नहीं, इतनी सीट नहीं है, नहीं तो मतलब और भी ले लेती।
हम्म।
तो ऐसे में हमारी हरियाणा की राजनीति की जो दिवालियापन है वो बिल्कुल जनता के सामने है।
हम्म। हम्म।
और ऐसे दिवालियापन की राजनीति में ऐसा शून्य जो है इस वक्त विपक्ष में, उस शून्य को भरना हमारा काम है।
हम्म। हम्म।
कोई सवाल सही सवाल उठाने को तैयार नहीं है।
हम्म।
पांच साल में ऐसी निकम्मी सरकार जिसने तीन बार जो बड़े बड़ी घटनाएं हुई, चाहे वो बाबा रामपाल वाली हुई हो, चाहे वो जाट आरक्षण वाली हुई हो, चाहे ये पंचकुला हुई, सरकार थी ही नहीं, सरकार गायब हो गई।
हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म।
और वो सरकार अब मुंह मुंह खोल के वोट मांग रही है।
हम्म।
कोई देश होता, दुनिया में कोई होता, लोग कहते भाई जब जिस टाइम सरकार की जरूरत थी तब तो तुम भग लिए थे, अब तुम वोट काम मांगने काहे को आ रहे हो।
हम्म। हम्म।
वो सरकार जो कि प्रदेश को जाति के आधार पे बांटने का काम करती रही है पैंतीस एक के चक्कर में, वो आके वोट मांग रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये तो लानत है हमारे प्रदेश पे, लानत है हम सब पे कि इस तरह की पार्टी वोट मांगने की हिम्मत कर रही है।
हम्म।
और ये केवल इसलिए कि सरकार निकम्मी तो विपक्ष महानिकम्मा, इसलिए एक विकल्प की जरूरत है।
हम्म। हम्म। अच्छा, आप आम आदमी पार्टी में पहले थे, आपको लगता है कि कोई हरियाणा में अभी संभावना है कि बीजेपी का मुकाबला कोई एक दो तीन चार पार्टियां मिलके कर सकती हैं, कि कोई ऐसा हो जाए किसी एक एजेंडे पर सब इकट्ठे हो जाएं? क्या आप ऐसी कोई कोशिश या अकेले ही?
ऐसे सब गठबंधन बन लिए और इस देश की जनता ने उनको रिजेक्ट कर दिया।
हम्म। हम्म।
आज पार्टियों के गठबंधन की जरूरत नहीं है, आंदोलनों के गठबंधन की जरूरत है।
हम्म। हम्म।
जो संघर्ष है, किसान आंदोलन का संघर्ष है, भ्रष्टाचार विरोधी आंदोलन का संघर्ष है, दलित आंदोलन का संघर्ष है, उस संघर्ष के गठबंधन की जरूरत है।
हम्म।
पार्टियों के गठबंधन से तो दुनिया तंग आ गई। यहाँ पे जितने गठबंधन बनेंगे बीजेपी और ज्यादा मजबूत होगी। देखो सारे लोग मिल गए इसके खिलाफ।
हम्म।
गठबंधन नहीं चाहिए पार्टियों का, कम से कम हम उसमें शामिल होने के हम हैं कौन, हम तो अपना काम चुपचाप से करेंगे।
आप लड़ेंगे?
मैंने पहले ही कहा कि हमारे इलाके से मुझसे कम से कम बेहतर कैंडिडेट को हम लेके आए हैं, हम मैं उनका प्रचार का काम करूंगा।
हम्म। हम्म।
अगर मैं किसी एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में उलझ गया तो हमारे बाकी नवासी कैंडिडेट का काम कौन करेगा?
हम्म।
मैं तो सबकी सेवा करूंगा, घूम घूम के प्रचार करूंगा।
हम्म।
आज से शुरू कर दिया है।
तो योगेंद्र यादव जी जो कि swaraj india के अध्यक्ष हैं, इनका ये कहना है कि हम कुछ रूल ब्रेक कर रहे हैं, मतलब हम कोशिश करेंगे कि लोग हमें विपक्ष के तौर पर देखें, क्योंकि हरियाणा में जो विपक्ष है वो बिखरा हुआ है, मतलब बिल्कुल ज़ीरो हो गया है। इसलिए हमारी कोशिश रहेगी, क्योंकि लोकतंत्र में एक अच्छे विपक्ष का होना बहुत ज़रूरी है। अब देखना होगा कि ये जो जिन आम लोगों को या जो कहीं आंदोलन कर रहा था उनको उतारा गया है, तो क्या लोग इन पर भरोसा करके इनको वोट देंगे और जिताएंगे? खैर ये तो चुनाव के बाद ही पता चलेगा, लेकिन कुल मिलाकर सबसे पहले उम्मीदवार दस उतार दिए हैं swaraj india ने।